Hello everyone, I hope all of you are doing good. SSC JE 2024 की तैयारियां चल रही है, बच्चे लगे हुए हैं प्रिपरेशन करने में और इसी दौरान नोटिफिकेशन आ गया है कल। हालांकि इससे पहले भी एग्जाम के डेट्स टेंटेटिव आ चुके हैं और कल जो नोटिफिकेशन आया उसमें भी सेम डेट को टेंटेटिव डेट कहा गया है, जो कि 4, 5 और 6 जून को है। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हम इसमें डिस्कस करेंगे, जो बेसिक कुछ थोड़े बहुत यहाँ पे चेंजेस हुए हैं जो कि आपको जानना चाहिए फॉर्म फिल करने से पहले। एट द सेम टाइम इन सारे पॉइंट्स को डिस्कस करने के बाद लास्ट में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि जो बच्चे प्रिपरेशन के स्टेज में हैं या कर चुके हैं उनको आगे क्या करना चाहिए। So let us start one by one. ज्यादा समय नहीं लेंगे, इसीलिए लास्ट तक वीडियो आप बने रहिए, आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा ये। इस 2024 के नोटिफिकेशन में अगर आप ध्यान देंगे तो इस बार जो नंबर ऑफ सीट्स इन्होंने पहले निकाला है जो कि 788 के अराउंड है सिविल इंजीनियरिंग का, जिसमें एमईएस के सीट को अभी इन्होंने बताया नहीं कितना है, बताएंगे आगे वो। मतलब करीब करीब हम ये मान सकते हैं कि ऑन, ऑन एन एवरेज 900 के ऊपर शायद सीट होने की संभावना है। एट द सेम टाइम एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अच्छा, ये इंपॉर्टेंट बात से पहले एक बात ध्यान रखना कि ये सीट कोई कम सीट नहीं है, this is good enough, no problem. So आपको तैयारी दिल लगा के करनी चाहिए। एट द सेम टाइम एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पहले जो एक वेबसाइट चला करता था वो वेबसाइट के अलावा इन्होंने नया वेबसाइट लॉन्च किया है। ये वेबसाइट पे अगर कोई भी आपको नया फॉर्म फिल करना हो या किसी भी तरह की जानकारी लेनी हो SSC JE के लिए, तो आपको अब इस वेबसाइट पे जाना चाहिए। पिछला वाला वेबसाइट डिफरेंट था, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा। नोटिस में अगर आप ध्यान दें तो जो इंपॉर्टेंट डेट्स है आपके लिए, वो इंपॉर्टेंट डेट्स जो आपको ऑलरेडी मालूम होगा कि 28 को आप से लेके 28 माने कल 28 ऑफ मार्च से लेके 18 ऑफ अप्रैल तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इस फॉर्म फिल करने में जो आपके पेमेंट वगैरह है वो 19 अप्रैल को, at the same time corrections के लिए 22 से 23 अप्रैल, यानी फॉर्म फिल करना और फॉर्म फिल करने के बाद कई बार गलतियां हो जाती हैं, उसको करेक्ट करने के लिए जो विंडो ओपन होगा वो 22 अप्रैल से 23 अप्रैल के बीच में ओपन रहेगा और वहां आपको करेक्शंस कर लेने हैं। एट द सेम टाइम जो आपके टेंटेटिव शेड्यूल जो मैंने कहा 4 जून से लेके 6 जून के बीच में ही आपके एग्जाम कंडक्ट किए जाएंगे। और ऑब्वियसली ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, that you know already, right. Now the another very important point is, पहले ऐसा होता था कि जब नोटिफिकेशन का डेट आता था वो इंपॉर्टेंट डेट बन जाता था किसी पर्टिकुलर सर्टिफिकेट को सबमिट करने के लिए। आ, मैं स्पेशली कहना चाहूंगा जो लोग एससी एसटी कैटेगरी से, ओबीसी कैटेगरी से, ईडब्ल्यूएस जो इकोनॉमिकल वीक सेक्शन है, या और भी इस तरह के जो रिजर्व कैटेगरीज हैं, इनके लिए जो आपको सर्टिफिकेट जमा करना पड़ता था वो सर्टिफिकेट आपको जो अब सबमिट करना है वो आपको 1 अगस्त तक कर सकते हैं। अब इससे बेनिफिट क्या हो जाएगा, पहले हो जाता था थोड़ा सा भागा दौड़ी हो जाती थी, है ना, कि फॉर्म भी सबमिट करना है एट द सेम टाइम जो फॉर्मेट दिया गया है, अ, एसएससी के तरफ से पर्टिकुलर उसी फॉर्मेट में आपको सबमिट करना होता है और वो फॉर्मेट आपको मालूम है कि नोटिफिकेशन में अवेलेबल रहता है।
तो उसी फॉर्मेट में इन सर्टिफिकेट्स को सबमिट करने में थोड़ा भाग दौड़ बढ़ जाता था। अब ये बेनिफिट क्या है, फर्स्ट अगस्त तक आप वो ये सबमिट कर सकते हैं, थोड़ा आप रिलैक्स हो गए, मतलब आपकी तैयारी में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। You can easily submit your certificate. But एक और बात, सो अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट is कि जो आपके सर्टिफिकेट सबमिट करने पड़ते थे आपके एससी कैटेगरी, एसटी कैटेगरी या ओबीसी का या ईडब्ल्यूएस का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, तो पहले क्या होता था कि नोटिफिकेशन वाला जो डेट होता था उसी डेट के अंदर के सर्टिफिकेट चाहिए होते थे। अब यह है कि जब आपका डीवी होगा उस समय पे जब आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए होंगे, उसका डेट अब फर्स्ट अगस्त तक का है, यानी अगर किसी ने नहीं बनवा रखा है नोटिफिकेशन से पहले तक का, तो भी वो इजीली घर में मतलब कहा जाए तो अपने पेरेंट्स से बोल के बनवा ले, एक अगस्त तक के डेट वाले सर्टिफिकेट को वो डीवी में कंसिडर करेंगे। तो थोड़ा एक रिलैक्स जैसा सिंपल हो गया ये। लेकिन एक बात ध्यान रखना, ये जो मैंने कहा ये सिर्फ आपके रिजर्व कैटेगरी के लिए है, मतलब इसके अलावा बाकी जितने भी आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या बाकी आपका बर्थ सर्टिफिकेट या इसके रिलेटेड जो बातें हैं वो आपका एज पर नॉर्मल ही रहेगा, उसमें कोई और अलग से डेट ऐसा नहीं कि फर्स्ट अगस्त का होना चाहिए। क्योंकि अगर नोटिफिकेशन आपका है कि आप 18 अप्रैल तक आपको भर देना है नोटिफि सारा फॉर्म वगैरह, तो आपका जो सर्टिफिकेट वगैरह है जो जिस चीज जिसके तहत आप एलिजिबल हैं, जैसे मान लेते हैं बीटेक का कैंडिडेट हो या डिप्लोमा का कैंडिडेट हो, ये दोनों ही एलिजिबल हैं, तो इन दोनों की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उनका सर्टिफिकेट है। तो अगर वो सर्टिफिकेट उनके पास में 18 के पहले उनके पास अवेलेबल हो जाता है 18 अप्रैल से पहले, तो ही एलिजिबल है। अदरवाइज वो ये ना समझें कि हमारा कहीं सर्टिफिकेट 1 अगस्त तक आ रहा है तो हम भी एलिजिबल हो जाएंगे, ऐसा ना समझें वो, ठीक है। I think ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट आप देखेंगे कि आपको फॉर्मेट रिक्वायर्ड, ये मैंने पहले भी कहा कि जो भी आपको सर्टिफिकेट्स बाद में चाहिए होंगे वो एक पर्टिकुलर फॉर्मेट है। आपके SSC JE की नोटिफिकेशन जब मैंने दिखाया आपको वेबसाइट, उस वेबसाइट पे जाके आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिए, वहां फॉर्मेट दे रखा है, उस पर्टिकुलर फॉर्मेट में ही आपको सर्टिफिकेट देना है। आप अपना कोई फॉर्मेट में देंगे तो वो इनवैलिड हो जाएगा, ये ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है आपका कि गाइडलाइंस फॉर इनकम सर्टिफिकेट। ये इनकम सर्टिफिकेट वाला कैसा है कि जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो इनकम सर्टिफिकेट आप देते थे, अब वो क्या है फाइनेंशियल ईयर, अब अभी जो देंगे हम वो कौन से फाइनेंशियल फाइनेंशियल ईयर का होगा, वो आपका 2023 फर्स्ट अप्रैल से लेके 31 मार्च 2024 तक का, ठीक है, ये फाइनेंशियल ईयर का होगा। और ये बनने बनने में अभी आप समझिए कि थोड़ा समय लग जाता है, तो अब इसीलिए फर्स्ट अगस्त तक सर्टिफिकेट जो देने की बात है, जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी सेक्शन है, फर्स्ट अगस्त गवर्नमेंट ने इसीलिए रखा कि इस फाइनेंशियल ईयर का जो कि अब क्लोज हो रहा है आपको देने में आसानी हो। I hope कि ये भी आपको क्लियर हो।
तो इसके अलावा मेरा भी एक सवाल है इसमें कि ईडब्ल्यूएस जो आपका इकोनॉमिकल वीक सेक्शन के लिए जो सर्टिफिकेट चाहिए होता है बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय, तो ये बताओ कि कितने साल तक ये वैलिड रहता है? कितने साल का मतलब ये हो गया कि मान लो मैंने पिछले साल बनवा लिया ईडब्ल्यूएस और अगर मैं इस साल सबमिट करूँ तो क्या वो वैलिड है, या फिर मैंने दो साल पहले बनवा रखा था और वो मैं इस बार सबमिट करूँ इनकम टैक्स का अपने फादर का, तो क्या वो वैलिड है? तो मुझे ये कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कि कितने साल तक ईडब्ल्यूएस की सर्टिफिकेट की वैलिडिटी रहती है, राइट। सो नेक्स्ट है फॉर्म भरने से रिलेटेड, how to apply. जब बच्चा फॉर्म फिल करता है उसमें दो टाइप है, एक होता है आपको ओटीआर वन टाइम रजिस्ट्रेशन और दूसरा होता है जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे उसके बाद आगे की फिलिंग। जैसा कि नया कैंडिडेट है वन टाइम रजिस्ट्रेशन, और जो रजिस्ट्रेशन कर चुका है वो फिर बाकी का फॉर्म फिल करता है। लेकिन यहाँ ये ध्यान रखने की बात है कि पहले जिन बच्चों ने एग्जाम लिखा होगा और उनका वन टाइम रजिस्ट्रेशन पुराने वाले वेबसाइट पे हो रखा होगा वो इनवैलिड हो जाएगा, यानी नए वेबसाइट पे आपको फिर से वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ये ध्यान से मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, जितने भी कैंडिडेट पहले वाले भी है, नए कैंडिडेट के लिए तो कोई बात नहीं, वो तो वैसे भी पहले ओटीआर करेंगे उसके बाद ही बाकी फॉर्म फिल करेंगे, बट पुराने स्टूडेंट्स नए वेबसाइट पर फिर से वन टाइम रजिस्ट्रेशन फिल करेंगे और फिर नेक्स्ट एप्लीकेशन को प्रोसीड करेंगे। ये ध्यान रखना है आपको, राइट। और ओटीआर भरते समय, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करते समय जिन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसा कई बार होता है स्टूडेंट्स के साथ कि बैठ जाते हैं भरने के लिए और पहले से प्रिपेयर नहीं होते हैं, मतलब अरे पास वो कहाँ है, डॉक्यूमेंट कहाँ है, पैन नंबर मेरा भूल गया, मेरा वोटर आईडी, ये इस तरह हैपहेजार्ड नहीं करने की जरूरत है। हमने यहाँ पहले ही लिख के दिया है, वो आपके नोटिफिकेशन में ऑलरेडी है, वहां से मैंने लिखा है। तो ये डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखें, ये जो इतने डॉक्यूमेंट्स मैंने यहाँ नोटिस करके रखे हुए हैं, इन डॉक्यूमेंट्स को आप अपने पास रखें, तभी आप ओटीआर करने जाएं, ताकि आपको जो भी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन है वो आपके पास अवेलेबल हो और आसानी से आप फॉर्म को फिल कर सके। इससे फायदा ये होता है कि आप गलतियां कम करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को हमने देखा है जब छोटी-छोटी गलतियां हो जाती है, एग्जाम अच्छा चला जाता है, फिर भी वो परेशान होने की वजह से अपना अच्छा से एक तो एग्जाम भी नहीं लिख पाते हैं और कई बार उनका बेचारों का कैंसिल भी हो जाता है। तो इनका ध्यान रखें आप और ये सारे डॉक्यूमेंट रखें ओटीआर करने से पहले और शांत तरीके से ओटीआर को फिल करें। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट एक लास्ट इंफॉर्मेशन कहा जाए तो कि पहले जैसे क्या था, आप फोटो स्कैन कर लेते थे पासपोर्ट साइज का या फोटो आप पहले से रख लेते थे और उसको अपलोड करते थे। इस बार वैसा नहीं है, आपके फोटो इस बार लाइव कैप्चर होंगे और ये जो लाइव कैप्चर होगा फ्रंट का फुल पोर्शन उसका ये सैंपल है, ये सैंपल आपके उस नोटिफिकेशन से ही लिया गया है। तो ऐसे ही तरह का फोटो आपको खींचना है लाइव उस समय जब आप फॉर्म फिल करेंगे। तो याद रखें, आप पहले से जो फोटो स्कैन वगैरह करके अपने मोबाइल में या कहीं रखे होंगे वो आपको अपलोड नहीं करना है, आपको फोटो वहां पे लाइव कैप्चर करना है जिसका फॉर्मेट कुछ इस तरह से होगा, राइट। सो इसके अलावा बाकी जितने भी डिटेल हैं ये सब आपका, जैसा मैंने कहा, नए वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, आप आराम से वहां विजिट करें। एट द सेम टाइम जब आप फॉर्म फिल कर लेते हैं तो कई बार क्या होता है, आपसे छोटी मोटी गलतियां हो जाती हैं। आप जब जाएंगे दोबारा विजिट करेंगे तो वहां लिखा रहता है कि स्टेटस अभी इनकम्प्लीट है आपके फॉर्म के फिलिंग का, जबकि आपने फिल कर रखा है। तो ये एडवाइजेबल है। एडवाइजेबल मतलब ये ये कहा जाता है कि आप अपना फॉर्म वगैरह फिल करने के बाद भी कुछ एक छह सात पांच दिन के अंतराल पर एक बार जाके वहां चेक किया करें कि कहीं आपका फॉर्म जो है वो इनकम्प्लीट स्टेटस में तो नहीं है, और अगर इनकम्प्लीट स्टेटस में है तो उसके क्या कारण है और उसको ठीक करें। ठीक, ये बात ध्यान रखना है आपको, वो भी नए वाले वेबसाइट पर जाके। सो, ये रहा आपका एक लमसम आइडिया जो थोड़ा बहुत चेंज हुआ इस बार के फॉर्म में। बाकी जो पहले हुआ करता था इस बार भी वैसा ही है। जैसे मैं अगर बताऊं कि आपके जो सीपीडब्ल्यूडी का कैटेगरी है उसमें 32 इयर्स के तक एज वाले भर सकते हैं। सो, ये हो गए हमारे वो जो चेंजेस इस बार थोड़े बहुत हुए हैं। इसके अलावा फॉर्म में और भी कुछ बहुत कुछ रहता है। जो पहले के कैंडिडेट्स हैं उन्होंने ऑलरेडी नोटिफिकेशन पहले भी देख रखा है, पर जो नए कैंडिडेट हैं उन्होंने शायद ना देखा हो, तो दो तीन इंफॉर्मेशन और है जो आपको ध्यान रखना है। जैसे कि नए बच्चे के लिए खास तौर से कि सीपीडब्ल्यूडी 32 एज तक अलाउ करता है। इसके अलावा बाकी जितने भी डिपार्टमेंट हैं वो 30 इयर्स के एज तक अलाउ करते हैं। इसके अलावा अगर आप ध्यान दें तो बीटेक और डिप्लोमा दोनों ही एलिजिबल हैं डिपार्टमेंट्स के लिए। बट एक बात ध्यान देने वाली ये होती है कि जो आपका बीआरओ सेक्शन है और जो आपका एमईएस सेक्शन है, इन दोनों में डिप्लोमा के लिए दो साल का वर्क एक्सपीरियंस भी रिक्वायर्ड होता है, जबकि बीटेक के लिए रिक्वायर्ड नहीं होता है, राइट। और एक बात इंपॉर्टेंट है, आप अगर नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो सीपीडब्ल्यू सीपीडब्ल्यूडी वाले में आप देखेंगे कि सिर्फ वहां लिखा हुआ है डिप्लोमा, जबकि बाकी सारे सेक्शन में वहां बीटेक का भी लिखा हुआ है कि बीटेक और diploma along with the two years of experience. अच्छा, फिर से मैं रिपीट कर दूं, डिप्लोमा वाले जो हैं उनको जो दो साल का एक्सपीरियंस है वो सिर्फ सीपीडब्ल्यूडी, वो सिर्फ बीआरओ और एमईएस में चाहिए, इसके अलावा और कहीं नहीं चाहिए डिप्लोमा वालों को एक्सपीरियंस। पर बीटेक वाले भी एलिजिबल हैं सीपीडब्ल्यूडी में, और सीपीडब्ल्यूडी में वहां लिखा हुआ नहीं है, तो इससे आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है कि सर सीपीडब्ल्यूडी में सिर्फ डिप्लोमा वालों का लिखा हुआ एलिजिबिलिटी, बीटेक वालों का तो नहीं लिखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, वहां पे बीटेक वाले भी एलिजिबल हैं, राइट। ये जरा बे, जरा बेसिक से इंफॉर्मेशन थे जो हर साल जो बच्चे देते हैं उनको ये पता रहता है। इसके अलावा और कुछ भी अगर जानकारी चाहिए, मेरा एक सजेशन ये रहेगा, चाहे जैसा भी हो, जितना भी हम कुछ बता ले, कहीं भी आप चले जाए, बट बेहतर ये होता है हर उस कैंडिडेट के लिए जो चाहता है एग्जाम को क्लियर करना, उसके लिए बेहतर ये है कि खुद से एक बार जरूर नोटिफिकेशन को गो थ्रू किया करे, राइट।
सो, ये ये हो गया हमारा एक general information about the notification. Now जो पुराने कैंडिडेट हैं या जो नए कैंडिडेट जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ध्यान से अपना फॉर्म भरें। इसके अलावा कोई अगर प्रॉब्लम है आप कमेंट बॉक्स में जाएं, अपने सवाल लिखें, वहां पे हम आपके सवाल देखेंगे और रिलेवेंट जो आपके लिए आंसर्स होंगे वो हम वहां पर लिखेंगे। So don't worry at all. But at the same time अब प्रिपरेशन तो अब तेज हो जाना चाहिए। क्यों? नोटिफिकेशन भी आ गया और एग्जाम के टेंटेटिव डेट्स पहले भी आए थे और ये दोबारा आ गया। इसका मतलब क्या है कि बहुत चांसेस हैं कि एग्जाम उसी समय पर लिया जाएगा, यानी वक्त हमारे पास काफी कम बचा है, लेकिन इतना भी कम नहीं कि अब भी प्रिपरेशन ना की जा सके। तो करना क्या चाहिए आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ऑफ कोर्स अभी कोई भी फुल कोर्स कंप्लीट नहीं कर सकता, वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है और उस सिलेबस को आप अगर बेसिक लेवल से प्रिपरेशन करना चाहेंगे तो ये टाइम ठीक नहीं है। तो क्या करना चाहिए? बेहतर है you should go for कोई एक डिजाइन किया गया कोई एक काइंड ऑफ क्रैश कोर्स या फिर कोई एक जिसको कहते हैं हम short term course, जो कि आपको प्रोवाइड करे एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ कंटेंट, जिसको आप करने के बाद आपको इतना कॉन्फिडेंस आए कि at least you can go through with the prelims paper one as well as paper two. तो आप अभी ऐसा कर सकते हैं कि हमारा ऑलरेडी कोर्स 28 मार्च को लॉन्च हुआ है और इसका नया बैच फोर्थ अप्रैल को आने वाला है। एसएससी जेई का ये प्रीलिम्स practice प्रोग्राम, ये आप लोगों को अगर नहीं पता हो, जिन लोगों ने पहले कर रखा है उनको तो मालूम होगा, जिन्होंने नहीं किया उनके लिए मैं खास तौर से बता दूं, ये कोर्स हमने जो डिजाइन किया है इसमें जो थ्योरी वाले पोर्शन थे हर एक सब्जेक्ट के, उन सारे, अच्छा पहले मैं बता दूं, इसमें टेक्निकल प्लस नॉन टेक दोनों ही पूरी तौर से कवर किया जाएगा, राइट। फिर से रिपीट कर रहा हूं, इस कोर्स में टेक्निकल और नॉन टेक यानी पूरा फुल कवरेज ऑफ सिलेबस रहेगा, बट ये प्रीलिम्स short term course है, यानी ये काइंड ऑफ क्रैश कोर्स है। तो फिर इसमें मिलेगा क्या आपको, ये कैसे आपके लिए बेनिफिशियल है, पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूं, एक बार और एक्सप्लेन करता हूं। यहां पर जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उन सारे सब्जेक्ट्स के जो हम थ्योरी पढ़ाया करते थे उन सारे थ्योरी का क्या किया है हमने, एक काइंड ऑफ शॉर्ट नोट्स बना दिया है। मतलब ये शॉर्ट नोट्स फैकल्टी के द्वारा बनाया गया है, आप भी बनाते होंगे शॉर्ट नोट्स, आपके लिए अच्छा है, फैकल्टी ने खुद शॉर्ट नोट्स बना दिया है। एट द सेम टाइम वो शॉर्ट नोट्स आपको दिया जाएगा और इस प्रीलिम्स practice प्रोग्राम में क्वेश्चन की practice कराई जाएगी जो पूरे सब्जेक्ट को कवर करेगा, वो भी एसएससी जेई के लेवल के हिसाब से, वो भी पुराना एसएससी जेई नहीं, जो इस बार चेंजेस हुए हैं, जैसा कि स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस का आना, एसेसन रीजनिंग का आना, या फिर कुछ नए ऐसे थोड़े बहुत मॉडरेट क्वेश्चंस का या थोड़े टफ क्वेश्चंस का आना, इन सारे तरह के डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस को हमने इसमें इनकॉर्पोरेट किया है, मतलब इसमें लिया है, ताकि आपका जो विड्थ है वो एसएससी जेई ने जो अपना थोड़ा सा विड्थ बढ़ाया है तो हमने भी अपना थोड़ा सा विड्थ बढ़ा दिया है, ताकि आपको एग्जाम लिखते समय थोड़ा फायदा हो। सो, You will get the short notes, साथ में आपको क्वेश्चन की ढेर सारी practice, वो भी SSC JE के इस नए आधार पर। तो होगा क्या, जो लोग पहले तैयारी कर चुके हैं अगर ये करेंगे तो उनका एक पूरा अच्छा, ये जो क्वेश्चन है जब सब सब्जेक्ट सब्जेक्ट से होंगे, हर एक चैप्टर से होंगे, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जहां जहां एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है उन सारे जगह से होंगे। तो जितने लोग पहले तैयारी कर चुके हैं उनके लिए तो रिवीजन हो जाएगा। जो नया तैयारी कर रहे थे, कहीं इन बिटवीन में थे, उनके लिए बेनिफिशियल क्या होगा? हो सकता है कई बच्चे साठ परसेंट तैयारी कर चुके हों या पचास परसेंट या सत्तर परसेंट, उनके लिए भी बेनिफिशियल है। जो पचास साठ परसेंट आपने कर रखी है तैयारी, उसके लिए तो आपका रिवीजन हुआ ही, साथ में जो सब्जेक्ट्स आप नहीं कर पाए थे उनको भी आप एक बार गो थ्रू कर लेंगे इस कोर्स के जरिए, तो आपको कुछ एक और पोर्शन आपका एड ऑन हो जाएगा वो इस बार के लिए। सो, अब ये जो आपका कोर्स है, इस कोर्स को आप कैसे कर सकते हैं? ये कोर्स आप दोनों मोड में कर सकते हैं, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी, राइट? और खास तौर से आप देखिए तो ऑफलाइन में ये हमारा अवेलेबल है पटना सेंटर में। बिहार के बच्चों के लिए काफी खास अपॉर्चुनिटी है ये। खास तौर से हमने पहले तो हम ये यहाँ दिल्ली सेंटर से ही करवाते थे, लेकिन हमने खास तौर से इसको पटना बिहार में जो है वहां हमारा मास्टर लर्नर का सेंटर है, वहां से ऑफलाइन हम इसका क्लास ले रहे हैं। एट द सेम टाइम ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है। जो बच्चे दूर हैं, जो पटना नहीं आ सकते हैं, वो ऑनलाइन मोड ज्वाइन कर सकते हैं। और जो बच्चे पटना या पटना के आसपास रहते हैं, बिहार के बच्चे, उनके लिए बेनिफिशियल है, सामने आए वो और वहां प्रिपरेशन करें। फैकल्टी के साथ इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा, सामने आपको क्वेश्चंस पूछने का अवसर मिलेगा। और जो आपके अंदर कमियां हैं, कई बार क्या है बच्चों को समझ में नहीं आता है कि हम जिस डायरेक्शन में चल रहे हैं वो सही है या गलत है, और बहुत सारी बातों को आप मैसेज के थ्रू लिख के फैकल्टी से पूछ नहीं सकते। हम एक बात कहना जरूर चाहेंगे, हमारे पास में इतना एक्सपीरियंस जरूर रहता है क्योंकि हमने बहुत सारे बच्चों का फेज देखा होता है। तो जब आप अपनी परेशानियों को बताते हैं, हमारे लिए थोड़ा सा आसानी होता है, हम कुछ गाइडलाइंस जरूर कर सकते हैं जो आपके लिए बेहतर होता है। सो ऑफलाइन में आना, अपने बाकी पढ़ाई लिखाई के अलावा भी आपके प्रिपरेशन में अगर कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उनको फैकल्टी से डील करना और सॉल्यूशंस को जानना, ये बड़ा बेनिफिशियल होता है। So do not miss this opportunity for those who are staying nearby Patna, right? So admissions जैसा मैंने पहले बताया, ऑलरेडी मास्टर लर्नर का ये एडमिशन ओपन है। फोर्थ अप्रैल से ये फिर से एक बैच आ रहा है। सो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड के लिए, right? So that's all from my side. कुछ अगर आपको और जानकारी चाहिए, मास्टर लर्नर के वेबसाइट पर जाइए या फिर नीचे हमारे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिए। We will be answering your questions. Thank you everyone, thank you very much.